तो चुल दोस्तों आपका सभागत है हमारे चेंपियन जैट पर मैं हूँ आपका दोस्त मुहममद जैट और दोस्तों आज हम लोग बच्चे हुए कॉस्चन को निप्टाएंगे कुष्चन नमबर सेवन से टीक है तो इसमें हम लोग देखें कुष्चन नमबर सेवन में थो और हम लोगों को गीवेन है ठीक है डॉट डॉट करके यहां पर गीवेन डाल दो यहां लोगों का गीवेन हो गया गीवेन दिखाया कुछ गीवेन हो गया तो इसमें बीडी अपॉन डीएफ जो है जो बीडी अपॉन डीएफ है वह एक्वल आएगा एसी अपॉन सीए के और यहां पर लिखोगी इंटरसेप्ट मेड़ वाई थ्री पैरलल लाइन्स ठीक है मैंने कोड़ वर्ड में लिखा आप पूरा लिखो तो बी यह 12 आ गया तो तो सी का एंसर आपको मिल जाएगा 6 सी मिल गया तो आपको sc 20 इस तरीके से इसको करना है कर लिए फिर लोग भड़ते है और्ट रेक्ष τα संब्सक्री इसको लिख लीजेश तो गाइस अगला question मुझे नहीं लगता कि मुझे कराने की जरूरत है पर फिर भी लगता है कराना पड़ेगा ठीक है तो इसमें भी बोले कि जो यह रे है वो कर रही है एंगल को अलब इंट ट्राइंगल एलमन एंट रे एंटी वाइशेक्ट अंगल एंगल को घांगल करें तो लम अपॉन एंट जो होगा वह एक्वल होगा एल्टी वाइटी यंक के डॉटर्ट करके यहां पर लिखो गे प्रोपरटी ऑव एंगल बाय से इस तरीके से हो गया आपका यह आपका TN लिखा हुए थोड़ा प्रापरली देखो ठीक है LM आपका 6 है MN आपका 10 है LT आपको नहीं वालू है TN आपका 8 है क्रॉस मल्टिप्ला करो तो LT इंटू 10 इस इक्वल टू 8 सिख जब 48 LT इस इक्वल टू आजएगा 48 बाइ 10 एक नमबर के बाद पॉइंट लगा दो तो आपका LT का एंसर मिल जाएगा 4.8 बहुत इज़ी लिए हम लोगों को मिल गया Q8 का एंसर चलिए इसको लिग लिए फिर हम लोग करते नवा Q9 भी आपका बहुत ही जादा इज़ी है खाली X दिया गया तो अपन मिल इको एंसर आजएगा इसमें आपको X की वैलू फाइंड करनी हो सकते आपको कहीं कहीं पर पूछे कि पूरे साइड का भी मेजरमेंट फाइंड करो तो आप एक्स की वैलू रख देना जैसे X की वैलू सब आपनो 9 आईए तो 9-2 यह 7 हो जा करेंते हो ना दो तो मतलब कि वहां पर हो रही है वो होता हैं मारा सेगमेंट और एक एरो मतलब क्या कि यह इस कहा भी है और यहां पर यह प है झाय कहा है और और तो फिलएव पर यहां पर यह बिदी जो है वह बाइसेक्ट कर रही है एंगल ABC को थे तो AB upon BC हमारा रेशियो जो होगा वो ad upon dc के equal होगा और dot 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 करके लिखोगा property of angle bisector of a triangle ठीक है इस तरीके से इसकी है property हो गई अब values रख दो a b की value x यह होगा x plus 5 यह होगा x minus 2 और यह होगा x plus 2 ठीक है और दोना एक दूसरे के equal है तो cross multiply कर दो तो x x plus 2 is equal to x plus 5 और इधर x minus 2 ठीक है तो इधर ही हो जाएगा x square plus 2x और इधर इसको open करो तो x को एक बार x minus 2 से एक बार 5 को x minus 2 से ठीक है solve करो इसको तो x square minus 2x plus 5x minus 10 और इधर क्या आया इधर आ x square plus 2x ठीक है अब solve करो इसको इसको कैसे solve करेंगे देखो x square plus 2x को अभी ऐसे ही रहने दो इधर क्या बचेगा x square plus 3x minus 10 अब x square x square दोनों कट जाएगा कैसे कट जाएगा तो minus 10 को यहीं रहने दो बाकी सब को यहां लेकर आओ देखो क्या होगा x square के साथ x square 2x के साथ 3x और 10y रहने दो minus कैसे हुगा क्योंकि यहां पर plus था तो यह minus x square plus में था तो minus यह कट गया और यहां गया minus x is equal to minus 10 ठीक है अब minus minus भी कट गया therefore x की value आपको मिल गई 10 इस तरीके से करना है कुछ भी नहीं है सिर्फ आपको multiply अगेरा करने आना चाहिए calculation है सिर्फ इसको कर लीजे फिर हम लोग करते दसवा question जो कि एक activity के form में है तोड़ा सब tricky है अच्छा हो activity के form में आपके लिए easy हो जाएगा तो guys question number 10 में सबसे बड़ी difficulty है सर डाइग्राम कैसे बनाए यही है सबसे बड़ी difficulty बहुत सारे बच्चे डाइग्राम बनाने में फेल हो जाते है तो सम कैसे कर पाएंगे ठीक है कि जो segment PR है वो parallel है df के segment PR जो है वो parallel है segment df के PR का है भई PR यह है और df यह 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 दोनों parallel है इसके लिए हमें क्या करना होगा कि हम लोगों को यह यह हम लोगों का x है तो xp upon pd को xr upon rf के equal नाना होगा basic proportionality थे रहाम अगर इस triangle को मैं बाहर निकालू इस triangle को अगर मैं बाहर बहुत सारे बच्चे activity समझ के छोड़ देते बट यह ही challenging है यह x हो गया यह हो गया पी यह हो गया आर तो अगर मैं इसके upon इसको और इसके upon इसको equal बताओ तो हम लोगों का जो line है वो parallel हो जाएगा PR जो है वो df के parallel हो जाएगा तो इसमें जैसा किया हो ऐसे मुझे कराना प लिखते चलता हूँ don't worry about that और given अगर line हमारा parallel हो गया कौन-कौन से PQ और DE PQ और DE जब parallel हो गया तो xp upon pd जो होगा वो xq upon qe के equal होगा ठीक है तो xp upon pd जो होगा वो xq upon qe के equal होगा और यहाँ reason डालोगे bpt वहा पर full form लिखाया आप भी full form यूज़ करना ठीक है तो कौन-क से यहाँ पर box में बॉक्स में जड़ा डाल दूं नीचे वाला उपर वाला इस तरीके से अगला triangle लिए xef in triangle xef xef मतलब यह वाला इसमें भी qr जो है वो ef के parallel है और यह चीज़ें हम लोगों को टेक्स रूप में देखे रखी है ठीक है तो इसमें qr जो है वो parallel है ef के तो इसमें xq upon qe जो होगा वो equal होगा xr upon rf के ठीक है इधर भी reason लिखोगे bpt खाली छोड़े तो यहाँ पर bpt लिख अब देखो हमें answer मिल चुका है इसको देदो number two इसको देदो number one देखो xq upon qe यहाँ भी था xq upon qe यहाँ भी है lhs equal है तो rhs यह भी equal हो जाएगा ठीक है यह दोनों equal है यह दोनों भी equal हो जाएगा और भाई हमें प्रूफ करना था xr upon rf xr upon rf xp upon pd xp upon pd दोनों equal हो जाएगा ठीक है यह भी आपका box में रहेगा यह xr है ठीक है यह भी आरे तो यह दुनों parallel होगे तो जो segment PR होगा वह parallel हो जाएगा segment df के ठीक है ठीक है पहले आपको समझ में आना चीए चलिए अब लास्ट केस्चन करते हैं थोड़ा सट्री की है वो आये लास्ट कुस्चन करते हैं इसको बहुत ही बढ़िया से मैंने सजाया हुए क्यूंकि लास्ट कोशचन आप लोग जानते हूं सब लोग काफी अच्छे से सबसे वड़ी प्रापलम को सचना पड़ेगा 돼ごा को सोच ऑ बेखो इनमे Bloody vyese अब करें आफ आप का ट्राइंगल a b c आप अप ए क्या बोले तो डी ट कर रहा है ए बीसे को ए बी सी को बेची can audio किसित कर रहा है मतलब वह इस तरीके से लिए बीसे और रेस C E C E मतलब यहां से होगा यह Bicect कर रहा है एंगल A C B को ठीक है इंगल A C B को तो हम लोगों कर अगर A B A B A C के congruent है बात में देखेंगे तो प्रूव करो कि E D जो है वो पैरलल है B C के E D मतलब यह यह इसके पैरलल है तो तो bpt और प्रापरटी वाला वो दोनों यहां लगीगा क्योंकि देखो पहले हमें बासेक्ट वाले से कुछnantेए मिलेगा फिर उसके बाद जो कांउन्हें उससे कुछ मिलेगा तो bpt में ढू learns बताएंगे कंवर्स ऑब से दोनों लाइन को पैरलल बताएंगे और हो जाएगा ठीक है तो सबसे पहले प्रूफ क्या करना है वो लिख लो टू प्रूफ गीवेन वागेरा लिखने में टाइम मत वेस्ट किया करो कुछ जादा इंपॉर्टेंट होता नहीं है तो ABC को बाइसे करें तो रेशियो के सबने का AB upon BC AB upon BC will be equal to AD upon DC इसको दे दो number one और यहाँ पे जो reason लिखना है भी मैं बताता हो क्या लिखना है ठीक है अब दूसरी बार लिखो also also race CE bisects angle ACB इसमें ACB को बाइसे कर रहा है तो AC upon CB, AC upon BC, CB लिखो BC लिखो एक ही बात है और यहाँ पे आजएगा AE upon EB ठीक है इसको दे दो number two अब दोनों जगा common property लिखो property of angle bisector of a triangle ठीक है तो अगर हम लोग किसी तरीके से AE upon EB को AD upon DC के equal बता दिए तो Converse of BPT लगा के हम लोग line को parallel बता सकते हैं तो दिखते हैं इसमें मिल रहा है क्या AE upon EB मिल रहा है AD upon DC भी मिल रहा है तो उसके लिए LHS equal है नचेता भी बता पाएंगे तो AB upon BC, AC upon BC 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 तो equal है बट AB, AC अलग है ABC congruent नहीं है कौन बुला congruent नहीं है congruent है ठीक है but segment AB congruent to segment AC यहां पर लिख दो given ठीक है अब दोनों equal हो गया therefore आप RHS, RHS को equal बता दो तो AD upon DC जो होगा वह AE upon EB के equal आजाएगा वरना आप लोग एक और step यहां पर बढ़ा सकते हो क्या BC की जगहां एक बार sorry BC कोई जगहां कुछ मत करो AC की जगहां एक बार AB लिख दो अब common हो गया ठीक है यह बताने के बाद यह step copy करके आप लो लिख सकते हो नहीं लिख हो गया कोई बात नहीं इजी था मज़ा आया चल इस तरीके से हमारा 1.2 खतम हुगा अगले लेक्चर है मिलेंगे तो हम लोग 1.3 का बेसिक सीखेंगे और फिर 1.3 दो पार्ट में सॉलू करेंगे चलिए मिलते अगले लेक्चर में